Namaskar Dosto, ये हमारा पाइवट का lesson 2 है। अगर आपने अभी तक lesson 1 नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप जाके lesson 1 वॉच कर लीजिए, क्योंकि आपने अभी तक अगर lesson 1 नहीं देखा है तो थोड़ी बहुत कन्फ्यूज़न क्रिएट होगी, परेशानी आएगी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। इसलिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप lesson 1 पहले देख लीजिए। तो आइए दोस्तों video को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारी आने वाली हर video की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। दोस्तों अगर आपको हमारी video अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक एंड कमेंट कर दिया करिए, तो मुझे ऐसा फील होता है कि मेरी मेहनत सफल हो गई आपके एक लाइक और कमेंट से। अगर दोस्तों आपको लगता है ये video किसी के लिए हेल्पफुल साबित हो सकता है तो प्लीज़ आप उसे शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि हम अपने video में आपको डिटेल से समझाने की कोशिश करते हैं। आप किसी इंस्टीट्यूट में भी जाएंगे तो इतनी डिटेल से आपको नहीं समझाया जाएगा जहां आप पैसे पेड करके सीखते हो। यहाँ आपका कोई पैसा नहीं लग रहा है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और आप जितनी बार चाहें video को वॉच कर सकते हैं, कोई भी पैसे लगने वाले आपके नहीं हैं। तो आइए दोस्तों video को शुरू करते हैं, अपने lesson 2 की ओर मूव करते हैं। चलिए दोस्तों, दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ सीरियल नंबर है, कस्टमर नेम है, कंपनी नेम है, रिचार्ज इन 2015 है एंड रिचार्ज इन 2016 है। तो मैंने आपको lesson 1 में बताया था कि अगर मुझे कंपनी वाइज निकालनी है कि कितने कस्टमर सिम यूज़ कर रहे हैं, तो उसकी डिटेल हमने क्या किया था, इंसर्ट पे गए थे, ठीक है। तो हम इंसर्ट पे गए थे, ठीक है, उसके बाद pivot table पे गए थे और उसके बाद मैंने क्या किया था, एग्जिस्टिंग वर्कशीट लिया था, मैंने यहाँ लोकेशन लिया था और ओके किया था, ठीक है। तो मैंने क्या किया था, कश मुझे कंपनी वाइज निकालनी थी तो मैंने कंपनी पे क्लिक किया था तो रो लेवल में आ गया था, ठीक है। उसके बाद मैंने कस्टमर नेम को उठा के यहाँ ड्रैग कर दिया था, तो पता चल गया था हमारा एयरटेल में कितने कस्टमर है, बीएसएनएल में कितने कस्टमर है, आइडिया में कितने कस्टमर है, जियो में कितने कस्टमर हैं और वोडाफोन में। टोटल हमारा 14 कस्टमर है। आप देखेंगे यहाँ भी 14 आ रहा है, तो ये तुरंत काउंट करके बता दिया, यानी मिनटों में ये काम कर दिया, ठीक है। तो दोस्तों पिछले video में मैंने आपको रो सेक्शन के बारे में बता दिया था और वैल्यू सेक्शन के बारे में, ठीक है। और इस video में हम सिर्फ कॉलम सेक्शन कवर करेंगे, क्योंकि मैं आपको चाहता हूं कि डीपली समझाऊं, एग्जाम्पल दो, एक दो एग्जाम्पल आपके लिए रखूं ताकि आपके कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो सके, है ना। पेशेंस के साथ सीखिए दोस्तों, लंबे टाइम तक काम आएगा। जल्दीबाजी में किया गया काम बिगड़ जाता है, इसलिए मैं आपको पेशेंस के साथ धीरे धीरे सिखा रहा हूं ताकि आप एक दो दिन उसकी प्रैक्टिस भी करें, ठीक है, और आपके कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो सके। आइए दोस्तों कॉलम सेक्शन के बारे में बात करते हैं। तो अगर मुझे निकालना है customer wise, company wise SIM usage details चाहिए मुझे, ठीक है, यानी कितने ऐसे कस्टमर हैं जो मल्टीपल सिम यूज़ कर रहे हैं, यानी एक से ज़्यादा सिम यूज़ कर रहे हैं और कर रहे हैं तो किस किस कंपनी का यूज़ कर रहे हैं, यानी customer wise company wise SIM usage की डिटेल्स मुझे चाहिए, है ना। तो उस समय हम क्या करेंगे, यहाँ हमने क्या किया है, ये देखिए कस्टमर नेम है, तो हम क्या करेंगे, कस्टमर वाइज मैंने बोला तो हम कस्टमर नेम पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक हमारा रो सेक्शन में आ जाएगा, ठीक है। या तो आप इसे ड्रैग करके भी कर सकते हैं या आप क्लिक करके भी इसे कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पिछले video में बताया था, जो भी हमारी टेक्स्ट से रिलेटेड कोई भी चीज़ है उस पर आप जब क्लिक करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारा रो लेवल में आएगा और वैल्यू से रिलेटेड है, जैसे आप देख रहे हैं रिचार्ज इन 2015 वैल्यू से रिलेटेड है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये हमारा तुरंत वैल्यू वाले सेक्शन में जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा कस्टमर नेम टेक्स्ट सेक्शन है, तो ये हमारा कस्टमर नेम टेक्स्ट है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखिए हमारा तुरंत आ गया यहाँ कस्टमर नेम। अब हमसे पूछ रहा है कंपनी वाइज, अब मुझे कंपनी का भी नेम चाहिए, तो कंपनी को मैं क्या करूँगा, इस पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो अभी क्या होगा, मेरा देखिए तुरंत रो इसके नीचे आ जाएगा। यानी मोहन देख रहे हैं बीएसएनएल, रोहन हमारा जियो, अमित हमारा वोडाफोन, अमृत मनी हमारा एयरटेल, तो ये हमारा ऑड लग रहा है। तो इस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, कंपनी को उठा के कॉलम में कर देते हैं। तो अब देखिए आपका ये आ गया एयरटेल, बीएसएनएल, आइडिया, जियो, वोडाफोन आ गया टोटल। अब आपको क्या करना है, काउंट करना है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, काउंट से रिलेटेड, कैलकुलेशन से रिलेटेड कोई भी चीज़ होगी वो हमारी वैल्यू सेक्शन में आएगी। तो हम क्या करेंगे, जस्ट कस्टमर नेम को उठा के इस सेक्शन में ड्रैग कर देंगे। तो आप देखेंगे मोहन हमारा बीएसएनएल का सिम यूज कर रहा है, एक ही सिम यूज कर रहा है। अभी हमारे पास जितने भी कस्टमर हैं सब एक एक सिम ही यूज़ कर रहे हैं। ये तो क्योंकि ये मैंने डेटा खुद से क्रिएट किया था, लेकिन जब आप काम करेंगे तो वहाँ आपके पास लास्ट डेटा होगा और बहुत से सारे ऐसे कस्टमर आप खुद होंगे कि आप एक से ज़्यादा सिम यूज करते हो। हो सकता है आप वोडाफोन भी यूज करते हो, एयरटेल भी यूज करते हो, आइडिया भी यूज करते हैं। हर घर में आज आपको देखने को मिल जाते हैं लोग मल्टीपल सिम यूज़ करते हैं अलग अलग कंपनी का, जैसे मैं खुद भी करता हूँ। तो इस समय हम क्या करेंगे, एक डेटा मैं क्रिएट कर लेता हूँ। मैं आपको इसको हटा देता हूँ अभी, ठीक है। मैं क्या करूँगा, अब ध्यान से देखिए, मैं कुछ डेटा यहाँ क्रिएट कर देता हूँ और बढ़ा देता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, अमृत, राम, मोहन, श्याम, इसको मैं कॉपी करता हूँ, ये पूरे डेटा को, ठीक है, कॉपी किया और मैं यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ भी वोडाफोन है, यहाँ भी वोडाफोन, तो मैं यहाँ क्या कर देता हूँ, यहाँ मैं एयरटेल कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ आइडिया है तो मैं यहाँ बीएसएनएल कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ मैं वोडाफोन कर देता हूँ और यहाँ मैं क्या कर देता हूँ, आइडिया, ठीक है। अब मैं इसको ड्रैग करके सीरियल नंबर इसको बढ़ा देता हूँ, ठीक है। तो अब मैं फिर से पाइवट लगाता हूँ, मैं इंसर्ट पे जाता हूँ, ठीक है। pivot table मैंने किया, एग्जिस्टिंग लिया मैंने, यहाँ लोकेशन लिया, ओके किया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, आप देखिए, मैं कस्टमर नेम मुझसे पूछा गया था, कस्टमर नेम को तुरंत रो लेवल में मैंने लिया, रो सेक्शन में। कंपनी नेम को उठा के मैंने कॉलम में लिया, ठीक है। और अब मुझे काउंट कराना है कितने कस्टमर हैं, तो कस्टमर को उठा के जस्ट वैल्यू सेक्शन में मैंने ले लिया। तो अभी आप देखिए क्या आ रहा है रिजल्ट, अब देख लीजिए। यानी मोहन हमारे दो सिम यूज कर रहे हैं, बीएसएनएल और वोडाफोन। पहले एक एक आ रहा था क्योंकि हमारे सारे कस्टमर एक एक सिम ही यूज़ कर रहे थे, क्योंकि मैंने एग्जांपल खुद से क्रिएट किया था। जब आप कहीं काम करेंगे तो वहाँ खुद से तो डेटा नहीं होगा, और आजकल हर कस्टमर मल्टीपल सिम यूज़ करते हैं। तो इस तरह आप देखिए मोहन यहाँ दो सिम यूज कर रहे हैं जिसमें बीएसएनएल है और आपका वोडाफोन है। तो इसी तरह हमारा देखिए अमित भी दो सिम यूज कर रहे हैं जिसमें एयरटेल है और वोडाफोन है, है ना। तो इस तरह आप देखिए यहाँ भी राम है हमारे पास, दो सिम यूज कर रहे हैं, बीएसएनएल के हैं और आइडिया के, ये देखिए आइडिया के। श्याम है हमारे पास आइडिया के और वोडाफोन के। तो है ना दोस्तों, कितनी जल्दी डेटा क्रिएट हो गया। अगर आप मैनुअली करेंगे तो काफ़ी आपका टाइम लगेगा इसको क्रिएट करने में, इस तरह डेटा क्रिएट करने में। तो पाइवट क्या करता है, घंटों के काम को मिनटों में कर देता है, है ना।
तो ये हमारा कॉलम का यूज़ था। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने इस जो कस्टमर नेम यहाँ रो लेवल में लिया, ठीक है, कंपनी नेम को भी मैंने यहाँ क्यों नहीं लिया, ठीक है, मैं यहाँ ले लेता हूँ कंपनी नेम को, ठीक है। और अब मैं क्या करता हूँ, कस्टमर नेम को यहाँ डाल देता हूँ। तो अब आप देखिए डेटा कैसे आ रहा है। मोहन हमारा दो सिम यूज कर रहा है, बी एस एन एल और वोडाफोन, इसमें भी आ गया। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आएगा नहीं, देखने में अच्छा लग रहा है डेटा, नहीं ना, तो इसलिए मैंने उस टाइप से किया था। तो दोस्तों Practice File का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप जाके प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और ये जो मैंने एग्जांपल 2 लिया है, ये मैंने आप लोग के लिए लिया है ताकि आप इस कॉन्सेप्ट के ऊपर आप प्रैक्टिस करें, अपने से रिपोर्ट आप क्रिएट करें। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ सीरियल नंबर है, एम्प्लॉय नेम है, प्रोडक्ट नेम है और टोटल सेल क्वांटिटी दी गई है। अब आपको करना क्या है, जो पहला आपको रिपोर्ट बनानी है product wise total sale quantity बनानी है, दूसरा बनानी है जो आपको employee wise product wise total sale quantity. यहाँ मैं टोटल कर देता हूँ, ठीक है। ये रिपोर्ट आपको खुद से बनानी है। अगर आपको कोई दिक्कत आती है, प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लीजिए और वहाँ भी मैसेज करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।